सब्सक्राइब कीजिए को और क्लिक कीजिए इस बेल के आइकन भार एक वीडियो के अपडेट सबसे पहले पाने के लिए हलो और वलकम तो माई चैनल कोलकाता सिटी एक्सप्लोर एबिधिंग दोस्तों आज मैं आपको लास्ट राइम जो वीडियो अपलोड किया था उकिनावा खा उसके बारे में बताने बाला हूँ उस वीडियो में मैंने बताया था कि आपको उकिनावा स्कुटी नहीं लेना चाहिए जब उस संधिनला कि आप इस वीडियो में आपका वोड़ाउट में कलियर कंपने बाहरो तो आप वीडियो को एंड तक देखना वीडियो को अच्छě से देखना तो आप वीडियो नहीं किलिक कर छाओ आप schreiben के ऑगा अगर इस वीडियो वीडियो देखो तो आपको ज्यादा अच्छा समझ में आएगा ओके मैं वीडियो सुरू करने से पहले आपको थोड़ा सा बता दू कोई पोड़क अगर बेज दोगे ना उसका बेचने के बाद उसकी सर्विसिंग में चीज होती है जैसे कि आपने चाइनिस फोन ले लिया आपने दो दीनी उसका खड़ाब हो गया उसके बाद दुकान बाला बोड़ रहा है मैं गया गुड़ू उसकी सर्विसिंग पे ले कि जाओ और उसका सर्विस से इंट आपको नहीं मिल रहा है तो मेरे साथ कुछ आइसे विच्विस से नहीं हुआ है बस गारी बेचा है कि मैं क्या पूंदा चाहिए दोस्तों मैं बिसकली कोलकाता से बिलाउं करता हूँ इसलिए मैंने बेंगॉली में इस वीडियो को थोड़ा से बनाए तो 50% बेंगॉली में और 50% हिंदी में तो इसका कोई दिकत नहीं है जो बेंगॉली में उसको मैंने टैंसलेट करके भीडियो को सणो जो भीर भीडियो मैं रहाना च्राइं तो आप कर दो दूंगाने जब लाससे वीडियो वीडियो के अपलोट किया था ये वाला विडियो तो इसमें काफी लोगों ने कमेंट यंच ये ये आप विडियो के एक पाऊस्थ करो और अच्छी में मैं सबस्क्राइब , मैं सिंटा था व पूरे अंडिया में सर्विसिंग का निक्कत है , तब मैं कोलकाता में नहीं है , बागी चैन्नाओ, मुंबाई , दिल्ली हो गया , जो भी बागी शीचीई , स्मॉल सिटीज है सारे जगा बास गारी बेज दिया है उसके पास सर्विसिंग में दिक्कत है आप एक बार वीडियो को पॉस्ट करो जितने भी कॉमेंट है अच्छे से पड़ो मैंने मेरे वीडियो में 50 कॉमेंट आए उसमें 45 कॉमेंट जो है ना वो सिब बता रहे कि हाँ आपने सही बोला है हा मेरा साथ ये दिक्कत हुआ है कि नवे स्कुटी मत दो आप एक बढ़ो वीडियो को पॉस्ट करो और सारे कॉमेंट को पड़ो तो आपको समझ में आ जाएगा दोस्तों मुझे पता है वीडियो काफी लंबा बन गया है लेकिन आप अगर वीडियो को आपके वीडियो को अच्छे से सुनोगे ना तो आपको बहुत कुछ पता लग जाएगा तो प्लीज मैं चाहता हूँ कि वीडियो को स्कीप मत करो और आप अच्छे से सुनो और आपके साथ भी ऐसा कुछ हुआ है तो आप मुझे कॉमेंट बॉक्स में बताओ प्लीज मैं चाहता हूँ कि यह मैंसे पूरा इंडिया तक पहुचे तो दोस्तों ज्यादा बगबग ना कुरतु है मैं वीडियो को सुरू करता हूँ अब वीडियो के एंड तक देखना आपको आई होग अच्छा लगेगा हलो मैं पहलो मैंने ने दाद हिसर आप मैने परटेश तो आप मैंने बाद तुसका मैं सर्विसिंग पली जा रहो तो वो बोड़ा है हम लोग नहीं करिंगे कभे दो कि करना पर जब मुझे आपको सब्स लिए करना पड़े कि आपको सब्स करना परोगी कि अपको ड़ुट कर्लियों । का थे को है यह को फो जब करना पड़ेगा अपचा वर मैं सर्विस के लिए खर दूंगा और उसका बैटरी मतलब बयब पहले जितना दिता था झाम भी तो आपैरी का गैरिंटी तो है तो तो व तो चेंज करके देंगे नहीं कर साहएं लेके जाए यह शोडूं के स्कूटर ठीक है माम ओके हैं हां मैम आप कस्टमर के नंबर नोट कर लिए आपसे काल की चे ना नेक्स ताहिए माम नंबर प्लीज बता हिए जीरो वन टूओ रॉड फोर फोर नाइन फोर नाइन है फाइव ऑइन है उन से भी मैंने काफी सारे बात किया है आप सुनो थोरा सा वीडियो को यह बंगॉली में मैं आपको हिंदी में में टांसलेर कर दूंगा फेले आप वीडियो को सुन लो दोस्तों और एक बात बताना चाहूंगा ये जो आप recording आभी सुनो की ये मैंने अपने मोइल के recording से record किया है तो मैंने mobile का recording आउन करके मैंने अपने जे वे रख लिया उसके बात जो बात हुआ वही recording में आपको सुनाने वाला हूँ । तो दोस्तो पहले जाके मैंने पूछा की कोई नहीं है कि अभी जिससे में बात कर सकता हूँ फिर वह आये मेरे सामने कुछ फीमेल तो उन्होंने बोला कि क्या चाहिए मैंने बोला फिर मुझे ओकिना बैस कूटी जो है मेरा उसको सर्विसिंग कराना है मैं काफी दिन से घूम रहा हूँ और फिर उन्होंने बोला कि हमारा सर्विस सेंटर पिकनिक गार्डेन में आप उदर जा सकते हो तो मैंने बोला उदर पहले तो वो बन था तो अभी उन्होंने बोला अभी ओपन हो गया है आप जा सकतो मैं कॉल कर देता उनको आप अभी जाके उदर चेक कर सकते हुआ अब तो अभी फिल ऑटकर की शर्पऺ किना शर्पर? माले मकाले सकते हो अर बन डला तो jeanne और में पय además ओन्हीं पया थेखा है आ ज्या थे छही ससे पार हो पार वने कोड़ी से और ल记 से आप हो और से लिया था तो बोला आप अब higher-काते में सर्विस्न णोगा सी तो उसके लिए आप हो प्रेय करना हो गा में पैकर दोगा लेकिन उसका जो बातरी खड़ा बे आप चेंज करके दोगे तो बोला हूं मैं हम नहीं बता सकते हूं आपको सर्विस इंटर में बता देगा मैंने ठीक है फिर उन्हें ने पूछा कि गारी का दिक्कत क्या है मैंने बैटरी पहले इतना मालेज देता था 60-70 km अभी नहीं देता अभी 40 के आसपर से मालेज देता है फिर उसनोंने पूछा कि आप गारी रखके जा सकता हूं कितने दिन के लिए रखना है अचा तुन भी आपर साथी संक्राइक नौज देता है अाँ से जानी आप अंतल इसाट में आप आपना प्याद आपना है ना आपांट आपके जो चेंच वर्ट पार एक वर रहासा थाँ भेले लिटा उखान gone फिस्व उर्णी आप बोलो våra कि आप लेकर जाओ सर्वी सेंटर में जर्ज रिशार्ज Reme ango साथ में दो से तीन के लग जा ना और मैंने बोला कि मेहां जो मोटर है पीछे का चक्के का वो भी चेंज करना होगा ऊपह Partner सेंटर लेगे जाओ वो देख के बता देंगे कि क्या क्या करना है फिर मैंने बोला है कि एक बार सर्विस इंटर में कोई है तो उसको कॉल करके पता लगा पता कर लो एक फिर में जाता हूं स्वाय कौत आया है कोड़ोग कर फिर में इस डर्व करने जाना से फिर आूसर कैजि का व्युद्न जाओ जाओ यूद प्रेयों डिए जा जाओ जाओ निए भेषए आजित अर्याओ अद्सरेशिटेश इंट आभाब फिर में जाओ निए बिल्गष और लेंगे आध में पर सब्सक्राइब से फिर उन्होंने कॉल लगा है सर्वी सेंटर में और पूछा कि वह है कि नहीं और मैं गारी लेके जा रहा हूं रीज थर्टी तो उसका क्या क्या दिक्कत है उसको देख के थोड़ा सा उनको मतलब ऑपिस में भी बोलना है और बहुत को भी उनका जो बहुत ह क्वाजच को ब्लाइं सब्सक्राइब गिंडरिश वर्की सांवश सा दिकते हैं खुछ तरुडरियल हुर्ड़ मतलब सत्यार भी तो पर दो राई खेवाकता जोगा पर रख सेटर में पर वोलते हैं हुआ है और निखोन बोर्यट थे का आज सब्सक्राइब दोत्त है तो, टो तर सब्सक्राइब को घरानि के टो अजिते हैं आज़ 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 मैं फ्रीफेड़ी है इस प्रीफेड देट खशो पास अ मत थ्रीफेड़न देट झाय्या थ से अधर ज़ीद अज़ीए अपने बुए जिए टम नेतरे सार्फी सब्लेगी जो अर्शी है तो आम अब भीचिला में की दू-तिन मास्टर मोद बोला आमके बोले जो दू-तन मास्टर में डोकॉल्काटा आइसे आगे जामे ठीक आज है को नामी अफ्राफ पर फ्री बाई नी न ताजुना है भूच जुदी रेक्टू को लाएट ले तो ऊजिए ज़ दो अज़ा जुदी ना इस वे शूराण रेशिली ना भेट देवेना बोल देवेना बोल देवेना फिर उन्होंने अपने सर को कॉल लगाया और पूछा सर्विसिंग चार्च कितना है फिर उन्होंने बोला 500 जैसा आप वीडियो में सुन सकतो पिर मैंने बोला अगर मैं यूटूब में आपकर लोगा वीडियो बनाय तो च्ब्राइब दो दूपिर मुझे कोई डिस्काउंट नहीं मिला के सब्सक्राइब कोई कोई डिसकाउंट में से थिका मैंने खरसान नहीं कोई बात यह पर अब फॉब कर दोबंगा अधर पर शार्वेस सेंटर इंग रही है अच्छिए अधर विडिया जाता है विद्ध गायड़ नी जा अधर पॉस्टिवन ना इलेक्टिक अधरी ना नंबर विडिये कैसे प्ले पर्मेंट आसी नहीं होनों टेंपरेरी शोड़ा है जी तर्टी को तो आपने जाहां से स्कूटी लिया था होड़ा से मैंने बोला है लेकिन वह काफी दूर है इसलिए मैं जानी सकता प्र मैंने पूछा कि आप का जो अकीरन प्रेस है उनका रिश्ट्रेशल नंबर निकला है फिर उन्होंने वहला नहीं, अभी तक तैंग रिश्ट्रेशन नंबर नहीं निकला है उसका ऊ- Stupid camera से, फिर मैंने पूछा कि ओकिना प्रैच कितना है तो आप प्रैस सुनी सकतो हू किस पर चीरा चीरा को आतवसे को रवेशा दूत हतना पर चीरा चीरा अभी फटम टूत ही अँने आप कि अधेruff शेमा जावीज हों भॉर्फ टॉर्फ टॉर्ण वर्षरीन यह कि उन्हाय कोरा है कि उन्हाइज कि वहां पताला फॉर्ज कर देन शेन कर दोन एटार्व whereas यह वह प्रसथरा को तो दोस्तों मैंने इससे पहले वाला वीडियो में बताया था कि मैंने आज तक ओकिनवा स्कुड़ी का एक भी सर्विसिंग नहीं किया है तो मेरा जो सर्विसिंग फ्रीओ होता है वो मुझे नहीं मिला था कि यह पेज घान हम लोग आपने मिलने वाला कि कि उसका जो मायलेज होता है टागेट होता है क्यासी कि किए टूल्जні ÇALI M Dylan gorukया करना पड़ता है तो मेरा टेने टैंटन से उपर हो गया यह तो मुझे अगर आपका कुछ यह सुरू अगारी का तो आप क्लीम करने में आसानी होगी घंटा कुछ आसानी होगी कुछ नहीं होगा आपको कुछ नहीं मिलने वाला इतना समझ लो दोस्तों मैंने कॉस्टोमर केर में कॉल किया और पूछा कि अगर मेरा कंट्रोलर खड़ाब हो जाए या फिर जल जाए तो उसका रिप्लेस्मेंट का क्या सीन है और यह भी पूछा कि आप लोग का सर्विसिंग चार्च कितना है तो आप एक बार सुनो यह बोईस को आपको पता लग है तो यह तो है हम मैं कॉलकाता से बोड़ रहा हूं मैं एक खिनाभा का इसको ते लिया था का का अव्रे से तुसको मैं अधिस्टिंग दिया था कॉलकाता में तो उनका ना थोड़ा से प्रूलर खड़ा ओगया उसका जल गया है मतलब इक तार जल गया है तो आप वो हैं मैं बात किया है उन्होंने बोला कि आप लोग मतलब कस्टमर की ऐसे पूछ लो वो रिपलेस którzy नहीं करेगा आपको मतलब अंदर कुछ खराब होगा तो वो रिपलेस करे सका लेकिन आर जल जाए गा तो नहीं करेगा आक्षिली से लट देखे जो पालने टर्मसमानी कें मैंने उस पर कॉल किया लेकिन वह रिसीब नहीं कर रहा है कुई एक मिटे कॉल कीज़ एक मिटे कॉल कीज़ एक मिटे कॉल कीज़ लिया था आट मेना पहले मैंने कंट्रोला खराब है मतलब जल गया कर एक ता तो मुझे पूछना था क्योव आप Llovu नहीं कर थे अग तो और प्रणिंग का कोई वारेंटी नहीं रहता है अच्छा जल जाने का कोई वारेंटी नहीं रहेगा अच्छा अगर अंदर कुछ खड़ाव का तो रिप्लेस करके देवेगे तो कि माम कीके और दूसरा पूछना था अपकलो का सर्विस चार्ज कितना है मिनिमम मतलब मिनिमम करने का है 200 रूपीज अच्छा अहां और लेबर चार्ज है 150 अच्छा मतलब टोटल वाजने 350 रूपीज से एक बार इसकूटी सर्विसिंग कराओ अच्छा मैं जो कोलकाता में होना वो मुझे 500 चार्ज कर रहे हैं 500 किसका बैटरी ये चार्ज बैटरी डोटेट करेगा और अच्छा मतलब अभी नया कंट्रोलर लगाना पड़ेगा उसको चेंज कर देगा और गारी को दोके देगा तो उसका 500 ले रहा है नहीं इसमें वार्ष का नहीं है वार्ष करने का नहीं है और बाकी जो हमारा ये चार्ज मैंने बता है चार्ज डिस्चार्ज का है 150 लेबर क हाँ 250 है आपका चार्ज डिस्चार्ज करने का तू मतलब 250 है चार्ज डिस्चार्ज करने का अच्छा तब तो अब तो क्तल हो गया 400 हुआ तो वह 100 रुपीज तिंक वाश का ले रहे होंगी क्योंकि सर्फ वाश के बाद एर प्रेशर से उसको ड्राइवी करना पड़ता है अच्छा तो अगर अंदर पानी चला गया तो वह भी दिक्कत हो जाती है तो दोस्तों अगर आप लोग ने मेरा लाज वीडियो देखा होगा तो उसमें आप मैंने आपको गारी वर्स भी दिखाया तो उसमें आपने देखा कि पानी से उसको दोया उसके बाद सेंपू लेकिन कोई एर पेशेट से उसको हवाद डाल के सुखाया नहीं था गारी को अभी पताओ इसमें आप बैटरी खड़ाब हो जागा तो किसकी गलती है वो भी हमारी गलती होगी तो दोस्तों ये तो हो गया मेरा कॉस्टूमर के अरश से बात अभी मैं आपको बताता हो कि सर बिजिए गारी सर्विसेंगे कई अजय गारी सर्विसींगोगे की टोरी खेलों के वासन यान एफ यानदो चलू के वासन गया डूरू हमारी के ऐफ रसना है को था जाल्टी अवे थाध ऐंगल और प्रूमाध ओखता है अच्छ नग और यह पर ज़ा पालता हो गार्ठार आमार मोनेचे चेंज कोया था अवे अनेक कॉमली स्फीट रीच छे ठीगा चासले में चेक कोड़े भाटे हमें चेंज कोड़े मने आट मास वाइगा अच्टाव सार्विस पाई नी अमी अब सुदू यो वाइक के रोखानी कि एक बाटरी एक लो स्विच को रीचाम तार प अब आपको थोड़ा सब्सक्रापि अब समय आया होगा तो ठीक है मैं और अच्छे सब्सक्राइब कर देता हूँ तो मैं इस बंदे को करीब करीब दस बार कॉल लगाय होगा कि मैं कब ले गया हो सर्विसिंग के लिए लीए तो इसपका भी गलती नियए ये बोलता है कि अब शूरूम पर लोग नहीं कभी सारी इंटर पर लोग यह ऐसे मेरे पास भॉइग सिंटर भाहा भाल प्ला लेके मैं मैंने दो जो इंपॉर्टन बात है उसको डाल दिया तो ऐसे मैंने उसको बोला कि मेरा बैटरी का रोटेशन मैंने एक बार यूस से कड़ाया था तो कब कड़ाओगे मुझे बैटरी भी चेंज करना है कंट्रोलर भी ये अच्छा कासा नहीं दे रहा है तो यही बात हुआ त फिर एक दिन जाके फाइनली मुझे उसने बोला कि हाँ आज आ जाओ तो दोस्तों यह वीडियो काफी लंबा बन गया है मैं इसको और खीचना नहीं चाहता हूँ तो इस वीडियो के मैं इधर ही एंड करता हूँ इसका मैं सेगेंड पार्ट भी लेके आऊंगा जिसमें मै आठ मैना हुआ है गारी को जिसको मैंने कस्टूमर केर में कॉल किया कि उसकी और इंटी है फिर भी चेंज करो वह फिर भी नहीं करेंगा तो यह मैं आपको सेगेंड पार्ट में दिखा दूंगा तो दोस्तों यह भॉय सुनके अगर आपको थोड़ा सा भी आइडिया लेकिन उसकी जो servicing होती है मुझे तो ऐसा ही लगता है आपको क्या लगता है आप प्लीज बताओ और आपके साथ भी ऐसा कुछ हुआ है तो आप प्लीज मुझे comment box में बताओ मैं इसके लिए भी कुछ action लोगा और आप सब का comment को पर भी मैं एक वीडियो बनाओंगा तो द कर भी मैं मुझे का लोगता है तो आप सब्सक्न का 맞 हिकर दो आपपेड़ाद़ खर जागता हीantes में आपके साथ वोगता हैं आपपेड़ाद लिए लिए आपके समassus लोगता है